कॉंग्रेस पार्टी के वरिष्ट नेता, हमारे प्यारे कार्यकरता, भाईयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार मैं जहावी जाता हूँ, कहता हूँ प्रेस के हमारे मित्रों, मगर मित्रों का काम नहीं करते ही है लोग। हमारा छोड़ो हमारा छोड़ो जनता के मित्रों का काम नहीं करते ही क्योंकि अगर आपके मित्र होते तो आपको देश की सच्चाई दिखाते बेरोजगारी के बारे में बताते महिंगाई के बारे में बताते मगर नहीं ये तो आपको चीता के बारे में बताते है देखो देखो अफरीका से चार चीता आए है देखो जंगल में घूम रहे हैं देखो ये भी सवाल पूछा कि क्या चीता हिरन को मारेगा या नहीं मतलब अफरीका का चीता हिंदुस्तान में आकर रेरन को मानना भूल जाएगा तो मित्र तो है नहीं अच्छा मीडिया बात नहीं उठाती जनता की तो हमने सोचा पार्लमंट में भाषन करो दी मोनेटाइजेशन नोट बंदी के बारे में भाषन करने की कोशिश की गलत जी एस्टी के बारे में बोलने की कोशिश की जो हम जमीन अधिकरन कानून लाएते जब नदेंद मोदी जीन ने उसको रद करने की कोशिश की हमने पार्लमंट हाउस में बोलने की कोशिश की वहाँ पर माइक आफ कर देते हैं देखो ऐसे तो एक तरफ मीडिया बात नहीं उठाती दूसरे तरफ माइक आफ कर देते हैं तो हमने सोचा चलो जनता के साथ कन्या कुमारी से कश्मीर चल कर जनता से बातचीत करें जनता की आवाज सुनें और जनता के दिल में जो है वो रखें तीन हजार किलोमेटर हो गए कन्या कुमारी से शुरू किया कम नहीं होता भाईयों और बेनों आप ये मत सोचो कि तीन हजार किलोमेटर कम होता है कम नहीं होता है 110 दिन हो गए मगर अजीब सी बात है ठकान नहीं है आप देखिए मेरा चेहरा देखिए कोई तकान नहीं है लोग पूछें टी शर्ट में कैसे चल रहे हो ना तकान है ना ठंड लग रही है मुझे अब मैं क्या बोलूँ अच्छा जो प्रेस वाले हैं एक बात देखो मेरे साथ एक बात देखो इनके बारे में देखो एक बात ठेर जाओ भीया एक बात देखो प्रेस वालों की मैं यात्रा में चल रहा हूँ मैं टी शर्ट में हूँ मेरे साथ किसान के गरीब बच्चे चलते हैं वो फटी शर्ट में होते हैं उनकी पूरी टी शर्ट भी नहीं होती मगर इन मीडिया बालों मैंसे एक भी ये नहीं कहता भाया हिंदुस्तान में किसान का बेटा बिना टीश बिना बिना स्वेटर के क्यों गूम रहा है ये सवाल नहीं पूचेंगे ये कभी नहीं कहेंगे भईया ये मजदूर है ये टीशर में क्यों गूम रहा है ये किसान है ये सेटर बिना जैकेट बिना क्यों गुम रहा है ये सवाल कभी नहीं पूछेंगे ये सच्चा सवाल है मेरे टी-शर्ट वाला सच्चा सवाल नहीं है सच्चा सवाल ये है कि हिंदुस्तान के बच्चे हिंदुस्तान के किसान हिंदुस्तान के मजदूर टी-शिर्ट में सर्दी में क्यों घूम रहे हैं ये सवाल है मगर ये कभी नहीं पूछेंगे क्योंकि बाईयों और बेनों ये आपके नहीं है ये जैसे गोड़ा होता है ना गोड़ा देखा आपने शादी का गोड़ा होता है उसमें लगाम होती है ना उसको लगाम को टाइट करो एकदम रुख जाता है वैसे इनकी लगाम है लगाम लगे है प्रसवालों पे जैसे ये दोड़ने के कोशिश करते हैं जैसे दोड़ने के कोशिश करते हैं नाम खीशते बस रूज आते हैं अच्छा ये ये मत सोचें कि ये बोलना नहीं चाहते हैं मेरे पास आते हैं कहते हैं राहुल जी यह हम सच्चाई बोलना चाहते हैं मगर हमें किसी और को डाल देंग वो जूट बोलेगा तो यात्रा का लक्ष जो देश में नफरत और हिंसा फैलाई जा रही है उसको मिटाने का है बाईयों और बहनों बीजेपी की पॉलिसी हिंदुस्तान के युवाओं को किसानों को मजदूरों को डराने की पॉलिसी है नोट बंदी, गलर जी एसटी, कोविट के समय जो इनों ने किया ये सारे की सारी पॉलिसी हैंस किसान को मजदूर को डराने के लिए है क्योंकि ये जानते हैं जब ये डर फिलाते हैं उस डर को नफरत में बदलना बहुत असान होता ये इनका काम है जनता को डराओ, किसान को डराओ, मजदूर को डराओ, युवा को डराओ और उसके डर को नफरत में बदल दो डरो मत ये भाईया, ये एक बात समझ लो ये आपने बोला डायलोग ये मेरा डायलोग नहीं है ये ये शिप जी का डायलोग है ये डायलोग डरो मत ये ये हमारा धर्म है अब देखिए ये करोणों रुपए का लाकों करोणों रुपए का अरब पतियों का कर्जा माफ कर देंगे लाकों करोण रुपए एक मिनट में माफ कर देंगे और किसान भूका मर जाए उसका क्रजाए員 माफ नहीं कर सकते कभी नहीं कर सकते आप यूपी के बाकी हिंदुस्तान चिसान हमारे पास आए थे यूपी ए कि सरकार थी आपने कहा हमारा क्रोप क दस दिन में हमने 70,000 करोर उपै मजदूरों के लिए है गरीबों के लिए मंरेगा भोजन का अधिकार किसानों के लिए कर्ज़ा माव मोफ रह है कि क्यों हम दर को मिटाने की राजनेती तते हैं किmente यह जानते हैं अगर यह देश डर जाएगा इस देश का फायदा नहीं होगा अगर नफ्रत फैल जाएगी इस देश का फाइदा नहीं होगा भाई और बेनो दो और मुद्धे हैं यात्रा के एक है महंगाई और मैं आपसे पूछना चाहता हूँ और प्रधानमंत्री जी आते थे जब यूपिया की सरकार्तिय कहते थे गयास सिलिंडर चारसो रुपे का हो गया है चारसो रुपे का गयास सिलिंडर भायों बहनो आज कितने का है मगर आज प्रधान मंत्री आज आ करनी कहते कि ग्यारा सूर हों गया अच्छा एक और सवाल है यह जो ग्यारा सो और चार्ट सो रुपए का फर्क है ये किसके जेब में जा रहा है ये किसी किसी ना किसी के जेब में तो जा रहा है ना मतलब ये आसमान में तो नहीं गायब हो रहा तो याद रखिए ये नरेंद्र मोधीची के जो खास मित्र है तीन चार खास मित्र है ये जो आपके गैस सिलिंडर का पैसा आपके जेब में से निकाला जा रहा है उनकी जेब में जा रहा है अच्छा भाईयों और मैंनों पेट्रोल का क्या दाम हुआ करता था यूपिये के समय साथ रुपे आज क्या है सो तो ये भी याद रखिए ये जो चालिस रुपिया साथ रुपिया जो है जो आपके जेब में से निकाला जा रहा है ये भी उनके दो तीन मित्रों के जेब में जा रहा है तो हमारा दूसरा मुद्ध महेंगाई और तीसरा मुद्ध सबसे बड़ा मुद्ध जो देश में नोट बंदी गलत GST के कारण बेरोजगारी फैली है आज तीन हजार किलोमेटर में हर स्टेट में मुझे युवा मिलते हैं मैं पूछता हूँ क्या पढ़े कहते हैं एंजिनियरिंग की डॉक्टर बनने के लिए पढ़ाई की आए इस के लिए त्यारी की और पर मैं पूछता हूँ भई आप करते क्या हो कहते हैं राहूल जी शर्मा के कहते हैं राहूल जी हम तो मजदूरी करते हैं कोई कहते हैं कोई कहते हैं भईया कोई कहते हैं मजदूरी करते हैं कोई कहते हैं भायाम पकोड़े पका रहे हैं एंजिनियरिंग की पढ़ाई की आलू के पकोड़े पना रहे हैं अच्छा एक रास्ता था युवाओं के लिए अगनी वी रोला उसमें क्या था सुबह युवाँ उठते थे चार बजे उठते थे दोड़ते थे यूपी में आपको हर सड़क पे दिखेंगे देश की रक्षा करने के लिए दोड़ते थे और सपना था एक दिन बॉर्डर पे जाके बॉर्डर पे जाके देश की रक्षा करेंगे तिरंगय की रक्षा करेंगे सपना था युवा 15 साल सेना में सेवा कर सकता था उसके बाद उसको पेंशन मिलती थी नरेंद्र मोधी जी ने का नहीं भाई ये 15 साल वाली बाद छोड़ो पेंशन वाली बाद छोड़ो ऐसे करते हैं छे महीने ट्रेनिंग करो बंदूख पकड़ो चार साल रहो फिर जूता मार के बाहर निकाल देंगे और उसके बाहर बेरोजगार हो जाओ निया हिंदुस्तान और जब युवाओं ने कहा कि हमें ये अच्छा नहीं लगा और जब युवाओं सड़क पे उत्रे नरेंद्र मोदी जी ने क्या किया उन्होंने उनसे कहा कि अगर तुमारी फोटो ले ली गई सड़क पे तो तुम्हें सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी तो देखिए दूसरा रास्तर का रास्ता चेल रेलवेस का रास्ता उसको भी एक के बाद एक बाद एक बाद एक बेच रहे हैं उन्हीं तीन-चार लोगों बेच रहे हैं एरपॉर्ट भी उनको दिया जा रहे हैं पोर्ट भी उनको दिया जा रहे हैं रेलवेस भी उनको दिया जाएगी L.I.C. भी उनने के हाठ जाएगी B.H.L. B.H.E.L.H.L. सब उनके हाठ जाएगा और हिंदुस्तान के युवा बेरोजगार होंगे ये है नरेंदर मोदी इसके हम खिलाफ हैं और इसलिए हमने यात्रा शुरू की है और हम इसलिए नहीं तक हैं क्यूंकि आपने अपनी पूरी शक्ति अपना पूरा प्यार इस यात्रा को दिया है और लाकों लोग हमारे साथ कड़े हुए हर जात के लोग हर धर्म के लोग तो मैं आपको दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने इतना प्यार इतना प्यार और इतनी शक्ति आपने हमें दी इसके लिए मैं बहुत अवारे हूँ पूरी जिन्दगी याद रखूँगा बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैन